अगर आप कोई रहस्य रखना चाहते हैं तो आपको इसे अपने आप से भी छिपाना होगा। उन्नीस सौ चौरासी जैसा कल्ट नॉवेल लिखने वाले जॉर्ज ऑरवेल की इस लाइन के साथ Supreme Court ने आज Pegasus जासूसी मामले में सुनवाई करते हुए एक अहम फैसला सुनाया। कोर्ट ने मामले की जांच के लिए एक एक्सपर्ट कमेटी गठित की। Supreme Court के रिटायर्ड जज जस्टिस आरवी रविंद्रन के नेतृत्व में बनी ये कमेटी आठ हफ्ते में रिपोर्ट देगी। जस्टिस रविंद्रन के साथ आलोक जोशी और संदीप ओबरॉय भी इस कमेटी का हिस्सा होंगे। आलोक जोशी 1976 बैच के रिटायर्ड आईपीएस अधिकारी हैं। तीसरे मेंबर डॉक्टर संदीप ओबरॉय एक सब कमेटी के, यानी कमेटी के अंदर कमेटी के चेयरमैन भी होंगे। कौन है ये भाई साहब? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन और इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन, इन दो संस्थाओं से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा तीन टेक्निकल एक्सपर्ट्स को भी कमेटी में शामिल किया गया है। इनके नाम doctor Naveen Kumar Chaudhary, professor cyber security and digital forensics, national forensic sciences university, Gandhinagar, Gujarat. दूसरा नाम doctor P Prabhakaran, professor school of engineering, Amrita Vidya Vishwavidyapeetham, Amritapuri, Kerala. इसके अलावा नाम है डॉक्टर अश्विन अनिल गुमासते का, associate professor computer science and engineering, IIT Bombay, Maharashtra. Chief justice N V Ramana, justice Suryakant और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने यह एक्सपर्ट कमेटी बनाने का आदेश दिया। कमेटी क्या करेगी? छह बिंदुओं पर जांच करेगी। क्या है ये बिंदु? क्या स्पाईवेयर के Pegasus सूट का इस्तेमाल भारत के नागरिकों के फोन या अन्य उपकरणों का एक्सेस लेने के लिए किया गया? अगर हाँ, तो ये डेटा कहाँ स्टोर किया गया? दूसरा बिंदु, इस स्पाईवेयर के अटैक से कौन-कौन से लोग या संस्था पीड़ित हैं? उन सभी पीड़ित प्रभावित लोगों की जानकारी जिनके खिलाफ स्पाईवेयर का इस्तेमाल हुआ। तीसरा, स्पाईवेयर के Pegasus सूट का इस्तेमाल करके भारतीय नागरिकों के व्हाट्सएप अकाउंट्स हैक करने के बारे में 2019 में रिपोर्ट प्रकाशित होने के बाद भारत सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए या कार्रवाई की। चौथा, क्या Pegasus स्पाईवेयर को भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार या एजेंसी ने हासिल किया था और भारत के नागरिकों के खिलाफ इस्तेमाल किया था? पांचवा, अगर किसी सरकारी एजेंसी ने Pegasus सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया था तो वो किस नियम, कायदे, प्रोटोकॉल और कानूनी प्रक्रिया के तहत किया था? और छठवां, अगर किसी ने स्पाईवेयर का इस्तेमाल देश के नागरिकों पर किया तो ऐसा किस अथॉरिटी या अधिकार के तहत किया गया? Supreme Court ने कमेटी को यह अधिकार भी दिया है कि वो मामले की छानबीन के दौरान इससे जुड़ा कोई और पहलू देखती है तो इसकी जांच भी कर सकती है। Supreme Court ने Pegasus कथित जासूसी मामले में साफ रुख पेश न करने पर नरेंद्र मोदी सरकार की खिंचाई भी की। कोर्ट ने कहा कि केंद्र सरकार का कोई साफ स्टैंड नहीं था। केंद्र सरकार ने Pegasus का इस्तेमाल किया है या नहीं, इस सवाल का स्पष्ट जवाब न देते हुए सरकार ने कहा था कि यह राष्ट्रीय सुरक्षा का विषय है। Legal news website live law के मुताबिक सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा था कि सरकार को यह बताने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता कि क्या वह निगरानी के लिए एक विशेष सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि यह आतंकवादी समूहों को सतर्क कर सकता है। मेहता की दलील ये भी थी कि इस मुद्दे को हलफनामे या सार्वजनिक चर्चा का विषय नहीं बनाया जा सकता। इस पर कोर्ट ने कहा सरकार के सिर्फ राष्ट्रीय सुरक्षा की बात करने पर अदालत मूक दर्शक बनकर नहीं रह सकती। देश के हर नागरिक की प्राइवेसी, निजता की रक्षा होनी चाहिए और अगर इसका उल्लंघन हुआ है तो इसकी जांच होनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि उसे राष्ट्रीय सुरक्षा के पहलुओं को जानने में दिलचस्पी नहीं है। वो केवल ये पता लगाना चाहते थे कि क्या Pegasus स्पाईवेयर का उपयोग नागरिकों को टारगेट करने के लिए किया गया था। आज अपने फैसले में कोर्ट ने स्पष्ट कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा का तर्क देकर न्यायिक जांच से दूर नहीं हुआ जा सकता। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा, राष्ट्रीय सुरक्षा का डर इस तरह पैदा नहीं किया जा सकता कि अदालतें इसका नाम लेने भर से पीछे हट जाएं। हालांकि इस अदालत को राष्ट्रीय सुरक्षा के क्षेत्र का अतिक्रमण करने के मामले में चौकन्ना रहना चाहिए, लेकिन न्यायिक समीक्षा पर पूरी तरह से रोक नहीं लगाई जा सकती। कोर्ट ने यह भी कहा कि यूनियन ऑफ इंडिया को साबित करना चाहिए कि मांगी गई जानकारी को रखा जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि उनका प्रकटीकरण राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं को प्रभावित करेगा। कोर्ट ने अपने आदेश में यह भी कहा कि कानून के शासन द्वारा शासित एक लोकतांत्रिक देश में लोगों की अंधाधुंध जासूसी की अनुमति नहीं दी जा सकती। ये केवल संविधान के तहत कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया का पालन करके और पर्याप्त वैधानिक सुरक्षा उपायों के साथ ही संभव है। कोर्ट के मुताबिक एक सभ्य लोकतांत्रिक समाज के सदस्यों को गोपनीयता की उचित अपेक्षा होती है। गोपनीयता पत्रकारों या सामाजिक कार्यकर्ताओं की ही एकमात्र चिंता नहीं है। भारत के प्रत्येक नागरिक को गोपनीयता के उल्लंघन के खिलाफ संरक्षित, सुरक्षित किया जाना चाहिए। CJI chief justice of India justice Ramana, justice Suryakant और जस्टिस हेमा कोहली की बेंच ने यह भी कहा कि निगरानी प्रेस की स्वतंत्रता को भी प्रभावित करती है। Supreme Court ने इस दलील को आगे बढ़ाते हुए कहा अपने जजमेंट में कि पत्रकारिता के स्रोतों की यानी सोर्सेस की सुरक्षा प्रेस की स्वतंत्रता की बुनियादी शर्तों में से एक है। कोर्ट का फैसला आने के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नरेंद्र मोदी सरकार पर हमला बोला।
के सेशन में हमने Pegasus का मुद्दा उठाया था। Pegasus देश पर, देश के इंस्टीट्यूशंस पर एक आक्रमण है, अटैक है। और हमने तीन सवाल पूछे थे। Pegasus को किसने खरीदा? क्योंकि Pegasus को कोई प्राइवेट पार्टी इंडिविजुअल नहीं खरीद सकता है, Pegasus को सरकार ही खरीद सकती है, ये एक हथियार है। और हमने पूछा था सरकार में ऑथराइजेशन किसने दी, साइन ऑफ किसने किया। दूसरा हमारा सवाल था कि Pegasus किन किन लोगों पर डाला गया था, किन लोगों की टैपिंग की गई थी, किन फे किन के फोन्स इन्फेक्ट किए गए थे। क्योंकि एक लिस्ट है जिसमें चीफ जस्टिस का नाम है, सीईसी का आ, नाम है, ऑपोजिशन के नेताओं का नाम है, बीजेपी के मंत्रियों का, एमपीज का नाम है, बहुत सारे एक्टिविस्ट का नाम है। तो हमने पूछा ये किन लोगों पर यूटिलाइज किया गया था। और आखिरी सवाल जो बहुत जरूरी सवाल है, क्या Pegasus का डेटा किसी और देश के पास भी था या सिर्फ हिंदुस्तान की सरकार के पास? जवाब नहीं मिला। हमने पार्लियामेंट रोका, जॉइंटली विपक्ष मिलकर एक साथ खड़ा हुआ और हमने पार्लियामेंट को रोका। उस समय आपने भी कहा कि देखिए सरकार पार्लियामेंट चला रही है, कांग्रेस पार्टी और विपक्ष क्यों रोक रहे हैं? हमने इसलिए रोका क्योंकि ये हमारे देश पर आक्रमण है, हमारे लोकतंत्र पर आक्रमण है और हमारी जो वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है उसको नष्ट करने का अटेम्प्ट है।
इस बयान पर भारतीय जनता पार्टी ने अपने, ने अपने बचाव में क्या कहा, ये भी सुन लीजिए।
Rahul has nothing new to offer. वही बातें, वही शब्दावली, वही वोकैबुलरी और हर विषय को लेकर उन्हीं विषयों को बारंबार दोहराना, यही राहुल गांधी कहते हैं। डेमोक्रेसी खतरे में है, डेमोक्रेसी पे हमला हो गया है, डेमोक्रेसी को बचाना है, भारत के संविधान पर भारतीय जनता पार्टी हमला कर रही है, यही राहुल गांधी की वोकैबुलरी है। Repetition and Rahul Gandhi stand hand in hand. हर विषय पे जितने भी इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुए हैं वो 30-40 सेकंड के प्रेस कॉन्फ्रेंस होते हैं और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस पे वही शब्दावली होती है, वही वोकैबुलरी होती है। And if you hear all these press conferences together, you will not be able to say which press conference was done for which issue. Such is the repetition of Mr. Rahul Gandhi.
अदालत के आदेश के बाद पहली बार Pegasus मामले में एक मध्य मार्ग की गुंजाइश पैदा हुई है। अभी तक का विमर्श चरम पर ही रहा। एक तरफ से आरोपों की झड़ी जिसमें भारत में लोकतंत्र की सेहत पर चिंता जताई जाती थी, दूसरी तरफ सरकार जिसने जैसे तय कर लिया था कि इस मामले में कुछ गड़बड़ हुई ही नहीं है, जबकि दुनिया भर में इस खुलासे के बाद जांच बिठाई गई थी। अब भारत भी उस राह पर आगे बढ़ रहा है। देखना होगा कि जांच समिति की रिपोर्ट में क्या सामने आता है।